अयूप 49 बाब जो 30 आयाप पर मुश्टमिल है क्या तू जानता है पहाड की जंगली पक्रियां कब बच्चे देती हैं या जब हिर्निया ब्याती हैं तो क्या तू देख सकता है क्या तू उन महीनों को जिन्हें वो पूरा करती है गिन सकता है या तुझे वो वक्त मालू है जब वो बच्चे देती हैं वो जुक जाती हैं वो अपने बच्चे देती हैं और अपने दर्च से रहाई पाती हैं उनके बच्चे मोटे ताजे होते हैं वो खुले मैदान में बढ़ते हैं वो निकल जाते हैं और फिर नहीं लौटते गोरखर को किसने आजाद किया जंगली गदे के बंद किसने खोले बेयाबान को मैंने उसका मकान बनाया और जमीन शोर को उसका मसकन वो शहर के शोरो खुल को हेच समझता है और हांकने वाले की डांट को नहीं सुनता पहाडों का सिंसला उसकी चरागा है और वो हरियाली की तलाश में रहता है क्या जंगली सांट तेरी खिद्मत पर राजी होगा? क्या वो तेरी चर्नी के पास रहेगा? क्या तू जंगली सांट को रसे से बांद कर रिगारी में चला सकता है? या वो तेरे पीछे पीछे वादियों में हेंगा फेरेगा? क्या तू उसकी बड़ी ताकत के सबब से उस पर भरोसा करेगा? या क्या तू अपना काम उस पर छोड़ देगा? क्या तू उस पर एतमाद करेगा कि वो तेरा घल्ला घर ले आए और तेरे खल्यान का अनाच इकठा करे शुतर्क मुर्ख के बाजू आसूदा है लेकिन क्या उसके बरो बाल से शपकत जाहर होती है क्यूंकि वो तो अपने अंडे जमीन पर छोड़ देती है और रेट से उनको गर्मी पहुंचाती है और भूल जाती है कि वो पौंच से कुछले जाएंगे या कोई जंगली जानवर उनको रौंफ डालेगा वो अपने बच्चों से ऐसी सख दिली करती है कि गोया वो उसके नहीं खाँ उसकी महनत राएगां जाए उसे कुछ खौफ नहीं क्यूंकि खुदा ने उसे अकल से महरूम रखा और उसे समझ नहीं दी जब वो तनकर सीथी खड़ी हो जाती है तो गोड़े और उसके सवार दोनों को नाची समझती है क्या गोड़े को उसका जोर तूने दिया है क्या उसकी गर्दन को लहराती अयाल से तूने मुलबस किया क्या उसे टिड़ी की तरह तूने कुदाया है उसके फराने की शान महीब है वो वादी में टांप मारता है और अपने जोर में खुश है वो मुसल्णा आद्मियों का सामना करने को निकलता है वो खौफ को नाचीज जानता है और घबराता नहीं और वो तलवार से मून नहीं मोड़ता तरकश उस पर रड़ खड़ाता है चमकता हुआ भाला और सांग भी वो तुंदी और कहर में जमी पैमाई करता है और उसे हकीन नहीं होता कि ये तुरही की आवास है जब जब तुरही बच्टी है वो हिन हिन करता है और लड़ाई को दूर से सूंग लेता है सरदारों की गर्च और ललकार को भी क्या बास तेरी हिकमत से उड़ता है और जनूब की तरफ अपने बाजू पहलाता है क्या उकाब तेरे हिकम से उपर चड़ता है और बुलंदी पर अपना गौंसला बनाता है वो चटान पर रहता और वही बसेरा करता है यानि चटान की चोटी पर और पना की जगा में वही से वो शिकार ताड लेता है उसकी आँखें उसे दूर से देख लेती है उसके बच्चे भी खून चूसते हैं और जहां मक्तूल हैं वहां वो भी है